अस्सलाम वालेकुम। अगर आप भी अपना Facebook Page Monetize करना चाहते हैं, वो भी Pakistan में रहते हुए, तो ये वीडियो आपके लिए। सबसे पहले प्रूफ देख लेते हैं। यहाँ पर अगर आप मेरा मोस्ट रिसेंट पे आउट देखें तो दो सौ नौ डॉलर, और अगर मैं सेटिंग्स में जाकर अपनी कंट्री आपको दिखाऊं तो वो है जी Pakistan. लेकिन वीडियो आप लोगों ने कंप्लीट देखनी, क्योंकि मैं आपके साथ तीन मेथड शेयर करने वाला हूँ Pakistan में आपका पेज कैसे मोनेटाइज हो सकता है। तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी, थोड़ी सी डिटेल्ड इन डेप्थ वीडियो, अगर आप इसे कहीं से भी स्किप करते हैं कोई गारंटी तो बाद में मत कहना। आइए सीखते हैं। मैंने तकरीबन एक महीना पहले ये वीडियो बनाई थी, थंबनेल आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, जिसके अंदर मैंने एक गुड न्यूज़ शेयर की थी कि मेरा पेज जो है वो Pakistan में रहते हुए मोनेटाइज हो गया, मुझसे मुझे वहाँ पे अर्निंग भी हो रही है, मुझे इतनी रीच भी मिली है और मैंने आप सबको रिकमेंड भी किया क्या फेसबुक के ऊपर काम करें, बहुत अच्छी रीच मिलती है। वहाँ पर मुझसे एक मिस्टेक हुई कि मैंने पूरा प्रोसेस शेयर नहीं किया कि आखिर मेरा पेज कैसे मोनेटाइज हुआ। तो उसी गलती को ठीक करने के लिए मैं आज की ये डिटेल्ड वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। वीडियो थोड़ी सी कंफ्यूजिंग होने वाली है क्योंकि मैंने कोई बहुत सारे पेजेस मोनेटाइज नहीं करवाए। मेरा जब फर्स्ट टाइम पेज एलिजिबल हुआ था तो जो प्रोसेस, जो चीजें सामने आती कि बस मैं करता गया, जहां पर कोई मिस्टेक हो रही थी उसको ठीक किया, फिर अप्लाई किया, मेरा पेज मोनेटाइज हो गया। और वो कैसे हुआ, क्या क्या जुगाड़ लगाए, वो तीसरे मेथड में मैं आपको बताऊं। सो वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले एक चीज और क्लियर मैं आप लोगों के साथ कर दूं कि भाई आ, जिन लोगों को नहीं पता कि Pakistan जो है वो फेसबुक की मोनेटाइजेशन की जो एलिजिबल कंट्रीज है उसके अंदर अवेलेबल नहीं, इस वजह से ये वीडियो लोग देख रहे हैं, मे बी आप भी देख रहे हो, इस बता दिया कि Pakistan जो है वो एलिजिबल कंट्रीज में अवेलेबल नहीं है। तो मेरा पेज कैसे मोनेटाइज हुआ अब देखने में मजा है। सबसे पहला मेथड है, मेजोरिटी आप सबको पता होगा कि यार बाहर किसी ऐसी कंट्री से आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं और काम करते हैं जहां पर फेसबुक की मोनेटाइजेशन अवेलेबल है। फॉर एग्जाम्पल यूके, यूएसए या किसी और कंट्री से आप वहां पर किसी अपने रिलेटिव को, दोस्त को या सर्वर परचेज करके या जिस तरह भी आप वहां पर मौजूद बंदे को या सर्वर को आप यहाँ से अपने पेज की एक्सेस देते हो, उस बंदे को अपना एडमिन बनाते हो और वो बंदा वहां से कंटेंट अपलोड करता है, मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करता है और वहीं का बैंक अकाउंट या पेपाल अकाउंट अटैच करता है। जिससे होता यह है जब भी अर्निंग होती है वो उसके पेपाल में या उसके बैंक अकाउंट में जाती है और वो आपके साथ शेयर करता है। अगर तो आपका कोई फ्रेंड एंड फैमिली में कोई है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो बहुत सारे लोग ये सर्विसेज भी देते हैं, वो आपसे फिफ्टी फिफ्टी शेयर ले लेते हैं या सेवेंटी थर्टी या जो भी डील आपकी होती है वो आपसे डन करते हैं। तो जो भी पेज कमाता है थर्टी परसेंट लेस से उनका सेवेंटी परसेंट आपका, इस तरह से कोई परसेंटेज सेट हो जाती है और वो आपकी वीडियोस को वहीं से अपलोड करते हैं, वहीं से अप्लाई करते हैं, वहीं से बैंक अकाउंट उन्हीं का लगता है और आपका पेज जो है वो मोनेटाइज हो जाता है। ये वो मेथड है जो ऑलमोस्ट सभी को पता है। दूसरा तरीका जो मैंने अपने दोस्तों से पूछा जो ऑलरेडी कई इन्फ्लुएंसर्स के अकाउंट भी मैनेज कर रहे हैं और फेसबुक के ऊपर उनके अपने काफी पेजेस मोनेटाइज हैं, उनसे जब मैंने बात की, उनसे मैंने पूछा कि यार मेरा पेज जो है वो मैंने मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई किया था, मेरा पेज मोनेटाइज क्यों हो गया? तो बातों बातों में एक चीज निकल के आई कि यार अगर आपके पेज के ऊपर राइट्स मैनेजर आपको मिल जाता है Pakistan में रहते हुए, अगर आपको राइट्स मैनेजर मिल जाता है then there are strong chances कि आपका पेज जो है वो मोनेटाइज हो जाएगा। राइट्स मैनेजर क्या होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। क्रिएटर स्टूडियो में मैं आया और यहाँ पर आप देखिए ये राइट्स मैनेजर मेरे पास शो हो रहा है। राइट्स मैनेजर होता क्या है कि आप जो कंटेंट बना रहे हैं वो आपका ओरिजिनल कंटेंट है, ये किसी का कॉपीराइटेड मटीरियल नहीं आप यूज़ करें, आपका अपना ओरिजिनल कंटेंट है, फेसबुक आपको राइट्स मैनेजर दे देता है। इससे फायदा ये भी होता है कि कोई बंदा अगर आपकी वीडियो यूज़ करता है बगैर आपकी परमिशन के, आप उसे स्ट्राइक वगैरह देके वीडियो भी रिमूव करवा सकते हैं। कई केसेस में उनको वैसे भी मिल जाता है। तो अगर ये आपके पास है और आप अप्लाई करते हैं तो आपका पेज जो है वो मोनेटाइज हो जाता है। और यही चीज़ जब मैंने Facebook Page अपना मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई किया था, मेरे पास उस वक्त राइट्स मैनेजर मौजूद था। मैंने अपना एड्रेस, अपना बैंक अकाउंट, अपना नेम, अपनी इवन के टैक्स आईडी, एक एक चीज़ मैंने पाकिस्तानी फिल की और मेरा पेज जो है वो मोनेटाइज हो गया था, लेकिन मुझे पे आउट नहीं मिल रहा था। वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन पर देखें, सितंबर थर्टी ट्वेंटी ट्वेंटी टू को मेरे पेज के ऊपर अर्निंग थी forty point nine five dollars, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको सामने दिखा रहा हूँ, लेकिन ये मेरे अकाउंट के अंदर पैसे नहीं पहुंचे। मैंने अपने दोस्तों से पूछा जिनके पेज जो Pakistan में रहते हुए काम कर रहे हैं, उन्होंने मुझे कहा कि यार पेमेंट आ जाती है समटाइम्स, वो पाकिस्तानी बैंक है माशाल्लाह, डॉलर्स आते भी दुखते हैं, इनको रोक लेते हैं, पूछते हैं, तो आप एक बार उन्हें कॉल करके पूछ लो कि यार आपके अकाउंट में शायद डॉलर आए हों, उन्होंने भी रोक के रखे हों। मैंने बैंक कॉल की और उन्होंने मुझे कहा कि नहीं बस भाई आपका ना कोई भी किसी भी किस्म की रेमिटेंस जो है वो नहीं आई, फेसबुक की तरफ से तो बिल्कुल नहीं आई। मैंने कहा ठीक है थोड़ा वेट कर लेते हैं। अब वेट मैं कर रहा था, मैंने मेरे दिमाग में ये चीज़ आई कि हो सकता है कि चूंकि मैंने Pakistan से अप्लाई किया है, पाकिस्तानी बैंक अकाउंट लगाया हुआ है, सारी चीज़ें तो मेरी पाकिस्तानी है, हो सकता है कि इसी वजह से जो पेमेंट है वो मुझे नहीं मिल रही। तो मैंने क्या किया, मेरे पास ऑलरेडी यूके का स्ट्राइप और पेपाल वगैरह मेरे पास अवेलेबल था, तो मैंने ये सोचा कि ऐसा करता हूँ कि अपने उस सर्वर में जाके एक वहां पर से फेसबुक आईडी बना लेता हूँ और उस फेसबुक आईडी को यहाँ से एडमिन करता हूँ और वहां से जाके बैंक अकाउंट वगैरह पेपाल जो है वो अटैच कर देता हूँ, हो सकता है कि मेरे पैसे आना शुरू हो जाए। मैंने ये सारी चीजें कर ली, मैंने वहां से आईडी क्रिएट की, उसको अपने पेज का एडमिन भी बनाया, मैंने पेपाल भी वहां पर लिंक कर दिया, लेकिन पैसे मेरे अकाउंट में फिर नहीं आए। अब मैंने ये सोचा कि यार ये क्यों नहीं आ रहे, तो फिर मैंने जाके गूगल किया तो पता चला कि यार कम से कम आपके पास सौ डॉलर मिनिमम होंगे तब आपके अकाउंट के अंदर वो पैसे क्रेडिट हो जाते हैं। तो जैसे ये फोर्टी डॉलर नेक्स्ट मेरा पे आउट हुआ वन सेवेंटी डॉलर, तो फेसबुक ने इन दोनों को कंबाइन करके अगर मैं यहाँ पर पे आउट्स के ऊपर क्लिक करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो सौ बारह डॉलर इन्होंने मेरे पेपाल अकाउंट के अंदर सेंड कर दिए। और उसके बाद मुझे जो सेकंड पे आउट मिला वो भी आप देख सकते हैं कि वो भी मुझे पेपाल के अंदर मिला, वो भी दो सौ नौ डॉलर का। अब ये है जी तीसरा मेथड, और ये थी मेरी मिस्टेक जो मैंने लास्ट वीडियो जो ये थंबनेल आपके सामने आ रही इस वीडियो के अंदर मैं बता नहीं पाया। मैं जस्ट एक वो न्यूज़ शेयर कर रहा था और बहुत से लोगों ने मुझे कहा कि यार आप कह रहे हैं कि Pakistan में रहते हुए आपका पेज मोनेटाइज हुआ, आपके हमने जाके एडमिन चेक किए, एक यूके का है, एक आप Pakistan के हो, तो आप झूठ बोल रहे हो। यार वो झूठ नहीं बोल रहा था, असल में पूरी बात ये थी। मेरा पेज जो है मैं अगेन कहूंगा बगैर पेपाल लगाए, बगैर यूके की आईडी वो बंदा लिंक किए, मेरा पेज जो है वो मोनेटाइज हो गया था, मेरे डॉलर्स भी बन रहे थे। अगेन अगर आप ये कहते हैं कि यार डायरेक्टली बस आप कुछ भी कंटेंट बनाते जा रहे हैं, आपके पास राइट्स मैनेजर भी नहीं है और आप डायरेक्टली अपना पेज मोनेटाइज कर लेंगे फेसबुक का, तो यार ऐसा नहीं हो सकता। तो क्या आपको फेसबुक पर काम कर देना छोड़ देना चाहिए? हरगिज नहीं। अगर आप यूट्यूब पर कंटेंट बनाते, आप किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर कंटेंट क्रिएटर हैं, वीडियो कंटेंट क्रिएटर, तो भाई आप फेसबुक के ऊपर जरूर वीडियोस अपलोड करें। बहुत अच्छी रीच मिलती है, बहुत अच्छी व्यूअरशिप है, आपकी ब्रांडिंग बहुत तगड़ी होती है फेसबुक के ऊपर, आप जरूर कंटेंट बनाएं। अब आप सोच रहे होंगे यार फायदा क्या है अगर हम वहां से पैसे ना कमा सकें। देखिए पहली चीज, अगर आपका पेज मोनेटाइज नहीं होता लेकिन आपके पेज के ऊपर अच्छी व्यूअरशिप है तो आप स्पॉन्सरशिप से वैसे ही पैसे कमा सकते हो, एफिलिएट मार्केटिंग करके वैसे ही पैसे कमा सकते हो। नंबर थ्री, आपकी ब्रांडिंग तो हो ही रही है, आपकी जो फॉलोअरशिप है वो भी बढ़ रही है। तो आप वो इन स्ट्रीम एड्स जो कि बहुत कम रेवेन्यू है, अगर आप यूट्यूब के निस्बत कंपेयर करते हैं फेसबुक का रेवेन्यू बहुत कम है, तो आप सिर्फ उस इन स्ट्रीम एड के लिए ये बाकी सारी जो अर्निंग अपॉर्चुनिटीज है आप इन्हें छोड़े ना। अब बात कर लेते हैं कि यार नहीं मुझे इन स्ट्रीम से भी कमाना है, जाहिर है अगर मैं कंटेंट बना रहा हूँ, मेरा पेज एलिजिबल भी है, मेरा अपना कंटेंट है, ओरिजिनल काम कर रहा हूँ, तो फिर मुझे इन स्ट्रीम एड से पैसे कमाने चाहिए, बिल्कुल कमाने चाहिए। तो फिर आप क्या कर सकते हैं, नंबर वन, अभी के लिए आप या तो किसी बाहर अपने किसी फ्रेंड एंड फैमिली या किसी बंदे से राब्ता करें जो कि आपका पेज बाहर की आईडी से मोनेटाइज कराएगा, वहीं का बैंक अकाउंट लगाएगा, ये मेथड है। लेकिन उसके अंदर एक चीज जो मैंने सुनी है वो ये है कि आपको फिर जो वीडियोस है वो भी बाहर से उसी आईडी से अपलोड करनी पड़ती है। अगर आप Pakistan से भी अपलोड कर रहे हैं, वहां से भी अपलोडिंग हो रही है, तो आपकी मोनेटाइजेशन डिसेबल भी हो सकती है, ऐसा मैंने सुना है, मुझे कंफर्म नहीं पता इस बात। दूसरा मेथड ये है जो मेरे साथ जो सिनेरियो हुआ, आप इस पूरी वीडियो को दोबारा देखें, इसके पॉइंट्स बनाए गए यार बासित भाई से कहाँ कहाँ पर चीजें क्या क्या हुई। देखिए मैंने भी फर्स्ट टाइम अपना पेज मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई किया था। हाँ, अगर मैं उस वक्त वीडियो बना लेता, पूरी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेता तो वो ज्यादा अच्छा प्रोसेस था कि जब मैं अप्लाई करते हुए दिखाता कि कैसे कैसे मैंने अप्लाई, लेकिन चूंकि मैं वो नहीं कर सका, फर्स्ट टाइम था, जो जो ऑप्शन आई उसको टिक किया, जहाँ पे कुछ समझ आ रही थी वो किया, कर करा के मैंने मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर दी, जिस वजह से मैं वो सारी चीजें आपके साथ शेयर नहीं कर सका। लेकिन अब जो चीजें मैंने आपके साथ शेयर की वहां से आप पॉइंट्स बनाएं। सबसे पहले तो आप राइट्स मैनेजर लें अपने पेज के ऊपर। जब आपके पास राइट्स मैनेजर आ जाता है उसके बाद आप जाकर Facebook Page के लिए मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करें। इंशाल्लाह उम्मीद बड़ी है कि आपका पेज जो है वो मोनेटाइज हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं, आप कहते नहीं मैंने रिस्क नहीं लेना, तो फिर बेहतर है कि आप यूके यूएसए में एक सर्वर परचेज करें, वहां पर अपनी कंपनी रजिस्टर करें, वहीं का बैंक अकाउंट लें, पेपाल लें, लेने के बाद आप उस वहीं पर एक आईडी क्रिएट करें, अपने पेज को एडमिन बनाएं और वहां से मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर लें। ये तीसरा मेथड है। सो जो भी पॉसिबल चीजें थी मैंने खुल के आप लोगों के साथ शेयर की। माजरत अगेन करूंगा लास्ट वीडियो के लिए कि उसके अंदर मैं ये पूरा प्रोसेस शेयर नहीं कर पाया, दिमाग से निकल गया भाई के, वरना मैं उस वीडियो में भी शेयर कर देता। होप्स हो कि आज की इस वीडियो में आपको इन डेप्थ नॉलेज मिली होगी कि यार कि मैं कैसे अपना पेज Pakistan में रहते हुए मोनेटाइज करवा सकता हूँ। एंड एक और गुड न्यूज मैं जाते जाते आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ, एंड that is कि मैं अपने इस चैनल के ऊपर अब आपको ये भी सिखाऊंगा कि आप Facebook Page के ऊपर कैसे आप पेज बनाएंगे, उसके ऊपर किस तरह से आपने वीडियोज अपलोड करनी है, कैसी वीडियोज बनानी है ताकि आपकी वीडियोज जो है वो ज्यादा से ज्यादा वायरल हो, और कौन कौन से method other than in stream ads आपके पास और कौन कौन से मेथड्स हैं जिनसे आप ऑनलाइन पैसे कमा सकते हैं using your own Facebook page. तो उसके लिए आपने मुझे कमेंट करके बताना है, अगर आप एक्साइटेड हैं तो इंशाल्लाह वो वीडियोस भी जल्द आपके साथ मैं शेयर कर दूँ। Thank you so much for watching this video. इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ फिर आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।